तो गाइस मैं हूं अंकित और आप देख रहे हैं wwe fans network. तो भाई cm punk को अपना wwe return करना चाहिए royal rumble 2023 के मेंस रंबल मैच में, वो भी नंबर 30 पे। ये बात किसने कही है वो हम लोग जानने वाले हैं वीडियो के अंदर। SummerSlam 2023 की पॉसिबल लोकेशन हो चुकी है अभी से रिवील, कहाँ हो सकता है SummerSlam वो जानेंगे हम लोग वीडियो के अंदर। Royal Rumble 2023 के Ticket Sales को लेकर फ्रेश अपडेट है एंड और भी स्टोरीज है जैसे कि Roman Reigns and Sheamus को लेकर। तो ये सारी चीज़ें हम लोग कवर करने वाले हैं वीडियो के अंदर। वीडियो को देखना आप लोग बिल्कुल एंड तक, लाइक कर देना, साथ में कर देना चैनल को सब्सक्राइब। इससे पहले वाली अपडेट्स वीडियो जरूर से देख लेना, अगर नहीं देखी हो तो वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहले हम लोग Roman Reigns and Sheamus से बातों को शुरू कर लेते हैं। तो बॉटम लाइन ये है इस अपडेट की कि WWE स्टार्ट कर चुकी है रोमन वर्सेस शेमस को टीच करना एंड ये मैच आपको जरूर से अब देखने को मिलेगा एंड मोस्ट प्रोबेबली ये मैच आपको देखने को मिलेगा Royal Rumble में ही। अब क्या हुआ आज स्मैकडाउन में कि रोमन एंड शेमस को आमने सामने भी दिखाया गया। साथ में एक चीज़ नोटिस कर रहे हैं फैंस, अगर आप देखो WWE जो है भाई जो पोस्टर निकाल के सामने लाई है blood line versus Brawling Brutes and etcetera, ये जो वॉर गेम्स मैच होने वाला है इस मैच का, यहाँ पे अगर आप देखो तो सामने आपको Roman Reigns तो देखने को मिल रहे हैं, सही है। दूसरी टीम से अगर आपको सामने देखने को मिल रहे हैं तो वो है शेमस। दूसरे वाली टीम में भी स्टार पावर कम नहीं है, मैकेंटायर भी आमने सामने हो सकते थे, केविन ओवेंस भी हो सकते थे। केविन ओवेंस को तो जरूर होना चाहिए था भाई, क्योंकि केविन ओवेंस बिल्कुल अभी रिटर्न किए हैं अपना, तो उनको होना चाहिए था। बट शेमस को WWE यहाँ पे सामने लाके खड़ा कर रही है एंड ये बहुत कुछ टीच करता है खुद में ही। WWE एक सिंगल्स PLANS के लिए जा रही है आगे रोमन वर्सेस शेमस के लिए, पहले से भी रूमर्स है, तो ज़रूर से आपको Roman versus Sheamus in future देखने को मिलेगा एंड ये इन फ्यूचर बहुत ज़्यादा नहीं बल्कि बहुत जल्द ही हो जाएगा। प्रोबेबली रोमन की नेक्स्ट सिंगल्स फ्यूड शेमस के अगेंस्ट ही होने वाली है। तो आप लोग ये मैच देखना चाहते हो या फिर नहीं, कमेंट करके बताना। एंड अगर होता है तो क्या आप एक्साइटेड हो? देखो मैं पर्सनली एक्साइटेड हूँ एंड मैं चाहता हूँ कि रोमन वो बदला लें शेमस से। आपको याद होगा शेमस ने money in the bank cash in कर दी थी रोमन के अगेंस्ट एक बार, तो वो चीज़ मुझे अभी तक पता नहीं क्यों बुरी लगती है। तो मैं चाहता हूँ कि उसका बदला ढंग से लो, ले रोमन। भले ही रोमन के पास टाइटल आ चुकी थी बाद में, बट वो सेटिस्फैक्शन नहीं मिला था। तो मैं चाहता हूँ कि रोमन यहाँ पे बदला लें। तो ये कुछ मेरा लॉजिक है, आपका लॉजिक कुछ हो तो आप कमेंट करके बता सकते हो। SummerSlam 2023 के बारे में बात करते हैं तो SummerSlam 2023 की जो पॉसिबल लोकेशन है वो अभी से हो चुकी है रिवील एंड जो फ्रंट रनर है यानी कि जिसके सबसे ज़्यादा चांसेस हैं कि यहाँ पे WWE होस्ट करेगी अगले साल का SummerSlam, वो है डेट्रॉइट मिशिगन। तो डेट्रॉइट में WWE के पहले भी काफ़ी सारे इवेंट्स हुए हैं, काफ़ी सारे बड़े events, Raw, SmackDown, weekly shows, live events. तो वहाँ पे WWE easily SummerSlam करा सकती है एंड वो है करेंटली पहला फ्रंट रनर। स्टेडियम वगैरह कौन सा होगा उसको लेके कोई स्टोरी नहीं है, बट एक लोकेशन बस वो बताई जा रही है, वो ये है कि भाई डेट्रॉइट होगा। तो इसको लेके ज़्यादा कुछ हमें लेना देना है नहीं, इंडिया होता तो कुछ बात करते हैं, बट ये अपडेट थी तो इसको मैं कवर कर ले रहा हूँ। आगे हम लोग बात करते हैं रॉयल रंबल के Ticket Sales के बारे में। तो अगला जो शो होगा जो कि एडवर्टाइज्ड है बड़ा premium live event Survivor Series के बाद, वो रॉयल रंबल ही है। WWE जो भी कुछ करेगी वो रॉयल रंबल के लिए करेगी। टिकट्स भी बिकेंगे तो रॉयल रंबल के लिए ही बिकेंगे, जो कि ऑलरेडी बिक भी रहे हैं एंड काफ़ी अच्छे बिक रहे हैं। अपडेटेड नंबर्स निकल के सामने आए हैं रेसल टिक्स की तरफ से। जो सेटअप कैपेसिटी थी वो थी भाई 33,874 की, जिसमें से कि WWE ने अभी तक एट this point Thirty thousand three hundred and sixty one tickets बेच डालें, बचे हुए टिकट्स हैं 3513। तो WWE ने सीट्स बढ़ाए भी थे, मैंने आपको बताया था कि WWE already sold out कर चुकी थी रॉयल रंबल को, ऑलमोस्ट कुछ 100 200 300 टिकट्स बचे रहे, तो WWE ने सीट्स इंक्रीज़ की हैं। तो अब ये जो टिकट्स बिक रहे हैं वो इंक्रीज्ड सीट्स में से बिक रहे हैं, तो यानी कि रॉयल रंबल पहले ही सोल्ड आउट हो चुका है, सोल्ड आउट होने के बाद ये एक्स्ट्रा सीट्स ऐड किए गए हैं, तो उसमें से ये टिकट्स बिक रहे हैं। तो भाई खचाखच भरा होने वाला है ये बड़ा मेगा पे पर व्यू। हमारी जो आखिरी स्टोरी है वो है CM punk को लेके, रिटर्न करना है नहीं करना है WWE के अंदर, वो CM punk की बात है। ट्रिपल एच इस चीज़ के लिए ओपन है क्योंकि उनके लिए बेस्ट फॉर बिजनेस होगा तो वो जरूर से कराएंगे। अब बात यह है कि CM punk क्या रॉयल रंबल में अपना रिटर्न कर सकते हैं, इसके बारे में बात करते हैं फॉर्मर WWE writer Vince Russo. वो कहते हैं कि देखो CM punk मेरे हिसाब से तो WWE में आ सकता है, अब बात है कहाँ पे आना चाहिए। Royal Rumble for sure perfect place है। अब रॉयल रंबल में भी कहाँ पे आना चाहिए तो नंबर 30 पे। यह है कुछ विंस रूसो की स्टेटमेंट। उनको लगता है कि CM punk आ सकते हैं मेंस रॉयल रंबल 2023 के मैच में, वो भी नंबर 30 पे एक सरप्राइज एंट्रेंट बन के। एक फेक स्क्रिप्ट रन सीट वायरल हुई थी, मैंने आपको दिखाई थी चैनल के ऊपर, जहाँ पे बताया जा रहा था कि CM Punk नंबर 30 पे आने वाले होंगे, बट ब्रॉक लेसनर उनको अटैक करेंगे, एफ फाइव लगाएंगे, मल्टीपल एफ फाइव लगाएंगे, उसके बाद CM Punk मैच में नहीं कम्पीट कर पाएंगे। मैं ये नहीं कह रहा कि वो स्क्रिप्ट सही है, मैं बस उस चीज़ को याद दिला रहा हूँ कि वहाँ पे भी ये चीज़ स्पेकुलेट करी गई थी। तो स्पेकुलेट करी गई थी यानी कि लाइकली है कि ये चीज़ हो सकती है। तो यही कुछ कहते हैं विंस रूसो भी कि नंबर 30 पे अगर CM Punk को WWE में रिटर्न करना है, बात है कि अगर करना है तो इससे परफेक्ट प्लेस क्या हो सकता है, रॉयल रंबल मैच में आ जाओ नंबर 30 पे। क्या आप लोग अग्री करते हो कि अगर रिटर्न करना होगा तो इससे परफेक्ट प्लेस कुछ नहीं हो सकता है? कमेंट करके बताना जरूर से। इस वीडियो के लिए यही अपडेट्स थी। I hope so आपको वीडियो पसंद आई हो। अगर वीडियो से आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो तो लाइक जरूर से कर देना, साथ में कर देना चैनल को सब्सक्राइब। फॉलो भी कर सकते हैं आप लोग इंस्टाग्राम एंड ट्विटर दोनों पे, दोनों की लिंक आपको मिल जाएगी नीचे डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट ऑफर काफी इंटरेस्टिंग वीडियो में।